यह दोस्तों में चिराग एक और वीडियो के साथ तो आज हम देख रहे हैं activity-based costing का पार्ट जैसे हमने पिछली वीडियो में process costing के पार्ट कवर किये थे वैसे आज क्या देख रहे हैं ABC activity-based costing अगर इसके कुछ topic आप आज रहे जाते हैं तो उसको अगली वीडियो में cover करेंगे देखिए activity-based costing की वीडियो में पहले भी प्रवाइड कर चुका हूँ अराउंड 11-12 माही ने पहले मैंने face-to-face वीडियो प्रवाइड की ती जो कि जनरली whiteboard पे cover थी ठीक है तो उसमें ज्यादा element नहीं था क्योंकि आपको बताए कि उसकी limitation रहती है जबकि PDF में limitation नहीं रहत यानि process cover कर लिया था क्या होता है और process में मैंने CA की वीडियो यह देखी थी थोड़ी सी जो हमारी वीडियो थी उसके साब से या YouTube पे वीडियो देखी थी उसके साब से मैंने क्या cover कर आया था कि आपकी primary activity होती है secondary activity होती है फिर आप overhead को क्या करते हो आप portion करते हो यानि department है अगर service to department का overhead है तो उसमें जाएगा उसे बोलते है allocation देखिए मैं आपको हलका बेसिक बता रहा हूँ apportionment over overhead का मलब क्या होता है जैसे आपके तीन department production के दो department service के है एक P1 है एक P2 है एक P3 है एक S1 है और एक S2 है यह आपने पड़ा होगा apportionment and reap apportionment of overhead का पूरा एक chapter आता था आपका पहले metal का आता था फिर labor का आता था फिर overhead का chapter आता था उससे पहले आपके cost के element आते थे direct material, direct labor, direct expense, indirect material, indirect labor, indirect expense ऐसे आपने देखियोंगे तो आप देखिए एक example बताता हूँ जैसे office का rent है तो आपको बताए कि office के area को cover कर रहा है तो generally वो area के basis पर क्या होता था जो भी office का rent होता था वो बढ़ जाता था उससे हम क्या बोलते हैं apportionment तो allocation का मतलब क्या हो गया कि वो particular department से related overhead है उसे हम क्या बोलते है apportionment apportionment मनलब क्या हो गया एक बारी बातना जो कि common expense को बाता अब आप example देखिए electricity expense तो किसके basis पर होंगे आपको पता है कि floor area के basis पर हो सकते है number of electricity points के basis पर हो सकते है canteen expenses number of employees के basis पर depreciation या insurance जो fixed assets पर हो रहा है तो fixed assets की value पर जैसे machinery पर depreciation करा तो उसकी value बढ़ जाएगा machinery की value पर depreciation बढ़ जाएगा सारे department में अब आपको बताए कि इनको नहीं रखते हैं इनको खाली रखते हैं तो जो service department की cost आरी होगी दोनों की वह किसमें बढ़ जाएगी production में बढ़ जाएगी तो यह खाली हो जाएगे यह खतम हो जाएगे और सारी की सारी जो service department की cost है वह production में चले आएगी क्योंकि आपको बताए कि जो service से वो किस से link है production से link है तो आपको तो production की cost पता करनी है तो आपने जैसे ही service की cost service department की cost production में बाटी उसे बोलते है re-apportionment क्या बोलते है re-apportionment तो आपकी total overhead आ गई अब आपको बताएगी कुछ ना कुछ तो rate निकान ली पड़ती है recovery rate बोलते हैं जिसे या overhead recovery rate बोलते हैं तो कुछ न कुछ तो निकान ली पड़ती है तो आपको पता है कि ऊपर क्या होता है total overhead होता है और नीचे क्या होता है machine हो गए labor hours हो गए ठीक है अगर direct wages के proportion में किया तो divide by direct wages हो गए अगर आपको percentage में निकान ली पड़ती है जो कि किसी भी particular center पर अलोकेट हो सकती है देखिए आप दिमान लगाईए एक particular product को बनने में बहुत सारी cost लगती है तो आपने total overhead लिए उसके basis पर आपने machine over कर दी है तो आपके मान के चलिए कि 5 rupees per machine over आ गए और एक छोटा सा cost center है जिसमें आपके machine over कितने लगते हैं 500 over लगते हैं तो हम क्या बोलेंगे आपकी overhead कितने निकले 500 into 5 क्योंकि rupees 5 per machine over की rate है और आपके उस cost center में 500 machine over लगते हैं तो overhead की cost उस center के लिए कितनी होगी 500 into 5 25,500 रुपी हो जाएगी तो इसका मतलब क्या हुआ आप जनरली कि अगर तो जब भी divide करते हो तो एक blanket rate लेते हो अगर आप सारी की सारी company की यानि particular product के लिए एक rate लेते हो उसे हम बोलते अगर आप अलग-अलग department से related overhead की rate निकाल रहे हो तो उसे बोलते है departmental rate ऐसे बोला जाता है तो यह तो आपने किसमें सीखा था आपने ट्रेडिशनल वाले बार्ट में सीख लिया था अब आप देख रहे है activity based costing का पार्ट तो इसमें क्या बोल रहा है कि जो भी particular product produce होता है उ focuses on activity perform to produce products इसलिए आपको जो step दिखेंगे वो थोड़े से अलग दिखेंगे यहां पर बोल जा कि जो भी product produce होते हैं उनसे related activity जो perform होती है उस पर जनरली यह focus करता है यानि इसका मलब क्या हो गया कि जो number of activities है उसकी भी cost को देखा जाएगा उसके भी expenses को देखा जाएगा और यह rate निकाली जाएगी अभी जैसे मैंने आपको बोला machine hours तो वह एक तरीके से क्या एक driver होता है क्या होता है जिसके तुरू क्या निकलती है rate निकल के आती है वैसे ही जैसे मैंने आपको बोला कि number of order machine setup की cost होती है तो आपको बताए कि number of machine setup यह सारे activity cost driver होते हैं जो कि मैं एक्टिविटी की cost होती है उसके बाद product की cost देखी जाती है this costing system assumes that activities are responsible for the incurrence of cost and create the demands for activities तो यह बोल रहा है कि generally department में जो भी activities होती है वही cost को incur करती है अगर जितनी ज्यादा activities होगी उतनी ज्यादा cost होगी लेकिन आपको बताए कि जितना ज्यादा department बढ़ा होगा या business बढ़ा देखे जैसे मैं बोलता हूं कि मैं छोटी manufacturing unit हूं तो उस case में क्या होता है कि जो purchase का part आता है raw metal मंगाने का वो ही मैं मंगाता हूं purchase order में देता हूं ठीक है जितनी requisition चाहिए होती है जितना metal चाहिए होता है वो मुझे पता रहता है order में करता हूं उसके इंसपेक्ट भी में मैं करता हूं चैक भी मैं करता हूं और stock level maintain करने काम भी मैं करता हूं तो फिर कुछ cost लगी है नहीं क्योंकि सारी activities क्या कर रहा हूं मैं कर रहा हूं ऐसे बोल रहा है लेकिन अगर एक बड़ा department होगा तो उस case में क्या होगा या बड़ा business होगा तो उसमें department भी अलग अलग हो जाती है तो purchase तो एक function है यह मान के चलिए उस function के अंदर बहुत सारी अलग अलग activities आ सकती है अब purchase function के अंदर क्या activities आएगी सबसे पहले क्या होगा देखो store department आपने सुनोगा एक store department है जिसके बास बुर्स पढ़ा रहता है हर department में क्या होते है अपने store department बने होते हैं जो कि production department को करते है तो जिसके देता है प्रॉडक्शन डिपाagर करेगा हमखर रिखेंगे जैनली क्या होगा कि जिचो उसको चाहिए होता है उसको महाने के लिए तो किस रिक्षे डिपाटमेंट को कुक रिक्षे बॉड करेगा सैबोस करेगा ने तो एक प्रिचर धिपाट फ़ीर के परफिराई आएंट या कि बाइड टो रातेमेंट होता है वो गया हम तो इतने उस्टक्राइबल नहीं है। को देखके परचेश department ने tender invite किया tender का मुलब क्या होता इस supplier invite किया supplier ने अपनी prices कोट करी उसमें से बेस ऊप्लायर चुना तो देखिए activity हो गही है कि tender invite करने पर बेस ऊप्लायर चुना पड़ घया फिर उसके बाद उस टो सब्सक्राइब के पास आ गया वाव किया तो आपने उसको इंसपेक्ट किया या निश एनि नहीं है इंसपेक्ट करने के बाद क्या गदा कुछ माल जो खराब था वह लोड़ा ड़ा गटिया तो बाकि जो बच गया फिर उसके अकॉर्डिंग आपने stock level maintain करने का काम किया तो उस basis पर क्या होता है जब भी आप अपने पास stock रखते हो तो goods receive note होता है सामने वाला क्या करता है आपको metal देता है या stock देता है supplier जो भी आपको देता है तो उस case में आप क्या करते हो goods receive note maintain करके चलते हो तो इस तरीके से बहुत सारी activities होती है जो purchase department होती है मैंने आपको बताया समझ गए ना तो वैसे production department होगा वो भी क्या करेगा बहुत सारी activities का पाट करेगा जैसे machinery को set up करने का part करेगा तो machinery को set up करेगा तो उसकी भी कुछ ने कुछ cost लेगेगी आपको बता है कि दो shift में काम होता है मान के चलो इवनिंग इवनिंग बोल रहा हूँ नॉर्मल यानि morning वाली shift भी होती है और night वाली shift भी होती है तो आपको बता है कि morning 9 to 5 होती है और night वाली जो shift होती है वो क्या होती है 6 to लेके जो भी night तक चलती है तब होती है shift 6-2 लेके 4 या 6-2 लेके 5 तब भी होती है जो shift होती है तो उस case में machine क्या होती है दो बार चलती है तो machine को setup करने में दो बार time लगता है तो number of machine setup क्या है एक दिन के 2 अगर 30 दिन आपने काम किया तो number of machine setup कितने है 60 तो जब भी आपने machine setup बोला वह activity है लेकिन जब भी आप number of machine setup बोलोगे वह क्या है activity cost driver वह क्या है activity cost driver समझ गए जैसे आपने order बोले purchase order दिया तो वह क्या है activity लेकिन number of purchase order क्या है activity cost driver तो activity मलब क्या है आप कुछ ने कुछ वक कर रहे हो तो आप किसी ने किसी activity से related कर रहे हो तो एक्टिवीटी हो गई आपको बता है ठीक है है normal और आपको बता है कि जब उस activity को आप number में denote कर दोगे कि number of machine setup कितने है number of order कितने है तो सारा का सारा बाटके आ जाएग आपका activity cost drivers related और को जाएंगा आपको समझ में एक और दे रखा है एकूंटिंग फर्म प्रिपेर टेक्स रिटन देखिए एक आक्टिविटी वगई आपको बताया कि ढूतिए इंकम टेक्स रिटन भी डिटी ऑठी यह होती है और एक सारी अक्टिविटी को बढ़ाते है उनिач सब्सक्रा है वो तैयार करना ऐसे बहुत सारी number of activities आ सकती है cost are charged to product based on individual products use of each activity आ गया इसका मुलब क्या है कि देखिए इसका मुलब generally यह है कि जो भी हर activities आपने use की है वो individual product में कितनी use आई है तो उस basis पर generally आपने cost charge कर दी देखिए क्या होता है कि जो आपने मैंने मैंने आपको total overhead upon machine और बताएं उसके जगे में आपको बोल सकता हूं कि number of machine setup कितने है तो यह number of machine setup आप होते है activity cost driver होते हैं जैसे आप टोटल overhead में number of machine set up divide कर दो गे तो क्या निकल का एगी rate निकल आइगी तो आप हम क्या बोलेंगे activity cost driver rate activity है तो आपको पता है कि हर एक्तिविटी के पार्ट को आप प्रड़क्ट पर अप्लाए कर सकते हो इच इंडिविजल प्रड़क्ट पर अप्लाए कर सकते हो तो देखिए बेसिकली यह सब चीजों को सब चीजों की लोगों को जानकारी नहीं होती है और वो ABC को ऐसे बढ़ते रहते हैं यह बोल रहा है कि ABC यह चाहता है कि जितनी भी कोश्ट हो सके जादा से जादा वो डारेट कोश्ट प्रड़क्शन में चार्ज हो सके मतलब यह नहीं कि वो इंडिरेट कोश्ट की तरह है common कोश्ट और ओवरेट के फॉर्म में आप अब जैसे आप कन्वेंशनल कोश्टिंग सिस्टम देखते हो या ट्रेडिशनल देखते हो उसमें क्या बोल रहा है पहले एक बार मैं पढ़ लेता हूं यह बोल रहा है वाया इस कंजम्शन ओफ एक्टिविटी बिकम्स डायरेट कोश्ट ऑफ दो प्रडॉक्ट यह किसमें बोल रहा है एक्टिविटी बेस्ट कोश्टिंग में तो आपको इंडिरेक्ट कोश्ट क्या इंडिरेक्ट हम बोलता है ओवरेट की तरह चार्ज करने की ज़रत नहीं ह क्योंकि ओवरेट वैसे ही इंडिरेक्ट होता है तो ओवरेट की तरह चार्ज करने की ज़रत नहीं है अगर वो किसी इंडिविजल प्रडॉक्ट में चार्ज हो रही है तो चार्ज होने दीजिए अगर वो नंबर ओफ एक्टिविटी उससे रिलेटेड है तो पर इंस्टेंस इंडि कावेंशेल कोौ्ष्ट है याणि पुराने सस्टम में में स कॉष्ट ओंडर प्रोडउक्शन टाइम को क्या मांता था चाएंड नहीं इसप्ट्री ओवरेट तो अगर इसको आपने प्रडॉक्शन या फै्क्ट्री ओलत माना तो इस самое में क्या करोगे आप overhead का absorption करोगे तो उस case में आप क्या करोगे apportionment करोगे re-apportionment करोगे तो आप सारे production department और service department में इनकी कोश को बाट दोगे किसके basis पे direct labor और के basis पे basis क्या होता है proportion जैसे अभी मैंने बताया कि depreciation जो लगेगा तो depreciation कैसे बटेगा fixed assets की value के basis पे मैंने आपको बताया electricity expense किसके basis बटेगा number of electric points के basis पे या floor area के basis पे rent कैसे बटेगा floor area के basis पे canteen expense कैसे बटेंगे number of employees के basis पे इस तरीके से बहुत सारे आपको example दे दिये जाते है ठीक है तो वैसी यह बोल रहा है कि जो cost of setup और adjustment type है वो conventional costing system में किसके basis बटते है direct labor और के basis बटते है but in ABC setup and adjustment time is determined for each product and its cost are directly charged to each product कैसे मैंने आपको बताया था भी setup से related क्या आता है number of machine setup तो जैसे आपने divide by number of machine setup करा तो per activity की cost निकल के आ गई यानि per number of setup की cost कितनी है 5000 rupees per setup ऐसे आ गया न ABC is generally used as a tool for understanding product and customer cost and profitability नॉर्मल पार्ट है अब देखिए वही चार्टेड हाँ यही तो है Chartered Institute of Management Accountant उसने क्या define किया है cost attribution to cost unit on the basis of benefit received from indirect activity example ordering setting up assuring quality इस तरीके से बहुत सारी आपको activity दे रखिये तो इसकेस में क्या बोल दिया cost को attribute करना किदर cost units पे किसके basis पे जो आपने benefit receive कर रहे है indirect activity से देखिए आपने वह सुनाओगा order को procure करना order को procure करने का मतलब क्या है जो मैंने आपको purchase से related सारा बार्ट बताया न कि ordering का पार्ट आ गया फिर उसके बाद क्या हो गया metal आ गया उसको inspect कर रहे हो check कर रहे हो फिर उससे related level को maintain कर रहे हो वो सारा क्या order को procure करने का पार्ट आता है तो ordering का पार्ट आ गया उसको setup मलब क्या हो गया machine के setup का पार्ट आ गया फिर जो product बना उसकी quality को check करना ये सारा पार्ट आ गया तो जितनी भी आप indirect activity का पार्ट है उससे related benefit receive कर रहे हो किदर cost unit में the feature of ABC आपको क्या दे रखे है अब क्या करेंगे example के दुरू थोड़ा सा देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा पर पहले एक बार features देख लूँ क्या बोल रहा है ABC is a two stage product costing method the first assign cost to activity and then allocate them to product based on the each product's consumption of activities देखिए इसमें यही बोल रहा है cost pools in the two stage approach now accumulate activity related cost यह second point है तो cost pool का मतलब क्या होता है देखिए जैसे अभी मैंने आपको बताया कि procurement का पार्ट आपको बोला मैंने देखिए इसमें आप order में अब फिर order देने के बाद क्या हो है Candy इसको को इस्टौर कर रहे हो इतो पाड़ाया तो आपको मैंने पार्ट आया उसके वह आपने M इन्वाइट किया supplier ने क्या कर दिया जो बोली लगाई यहां बोल सकते है quotation लगाई उस quotation को आपने क्या कर दिया एकसेप्ट कर दिया बहुत सारे supplier क्या होता है आगे particular वो production department में जाता है तो पर्टिक्लर जो यह ना order हो गया inspection हो गया storing का पार्ट हो गया यह अलग-अलग activities हो गई इन सारी activities से related cost को आपने एक जगे जमा कर दिया जिसको हमने क्या बोल दिया procurement इसे हम क्या बोलते है the cost pool तो जब number of activities को एक जगे जमा कर देते हैं उसको आप क्या बोल देगे cost pool तो यहां पर यह बोल दिया the cost pool in the two stage approach ना accumulate activity related cost आगया ना जमा कर देगी activities से related cost को सारी क्या कर देगी एक खटा कर देगी अगर आपको समझना है जैसे उपर वाले पार्ट को तो यहां पर मैंने एक illustration cover किया हुआ है PDF के अंदर नहीं cover कर रहा हूँ लेकिन मैं आपको explain करके बता रहा हूं क्योंकि देखिए आपको practical illustration की वैसे कोई need नहीं है लेकिन फिर भी हल्का basic समझना तो जरूरी है यहां पर देखिए डायरेक्ट material cost parent दे रखी है यह unit produce दे रखा है और यह total में लाकि इतनी unit produce हो रखी है यह direct labor दे रखा है अब देखिए आपको यह cost driver दे रखा है तो cost driver driver समझना simple है जब मैं आप मेरी पिछली वीडियो देखोगे तो वहां पर मैंने आपको दो driver बताया है तो मैं देखो detail नहीं कर रहा है क्योंकि आप मेरी पुरानी वीडियो देखोगे उसमें मैंने बताया था है एक resource driver होता है resource मतलब क्या होता है money आपको काम करने के लिए चरूरत होती है finance के चरूरत होती है तो आपके पास money होना चाहिए तो उस money के resource के तुरू आपकी activity का part denote होता है तो वह activity driver का part आगया कि number of setup कितने है तो देखिए ए मशीन के number of setup setup कितने 125 ए मशीन बोल रहा हूं ए प्रोड़क्ट है न ए प्रोड़क्ट के number of setup कितने 125 मतलब machinery को 125 time setup करना पड़ता है शायद यह साल के साब से दे रखा है बी का कितना 75 और सी का कितना 50 टोटल मिला कि है कितने 250 machine hours देखिए 2500 1500 2000 टोटल मिला कितना हो गए 6000 हो गए फिर यह देखिए डारेक्ट लेवर और दे रखा है और अब देखिए activities आपको दे रखी है तो मशीनिंग उसके अंदर क्या बता दिया एक तो setup होता है और एक मशीनिंग का बाट होता है और टोटल कौश कितने लगी है 9 लाक तकती है 1 लाक 50 की और 750 की एक यह आप देख सकते मशीनिंग फंक्श्ण है और एक असेंबली फंक्शन है उसमें इसेंग का बाट होता है इक इन्स पेक्शन का बाट हो तोटल में लाकि कितने होगा है आप थोड़ी करोगे 13,50 और यह थोड़ी मशीन ओवर कर दोगे या जो आपको यह नमबर और सेट अप दे रहे हैं यह दिवाइड कर दोगे देखिए अगर आप टोटल ओवरहेड को दिवाइड कर देते हो तो वह कौन सा सिस्टम हो जाता है कनवेंशनल सिस्टम हो जाता है जहां पर आप activity के basis में बाट रहे हैं आप किसी particular criteria के basis बाट रहे हो और आप क्या कर रहे हो पूरी overhead को या तो machine over या number of setup या direct labor or या number of inspection के basis बाट रहे हो क्योंकि question में बोल रखा है कि नीचे के डिवाइड कर रहे हो machine over के basis पे लो इस setup के basis पे लो तो वो तो conventional हो गया लेकिन अगर आप अलग अलग पार्ट को आपको बता है कि number of setup जो दे रहे हो किसके लिए machinery के setup के लिए ठीक है assembly का जो पार्ट दे रहे हो किसके लिए दे रहे हो और या direct labor or के लिए दे रहे है तो देखना सबके अलग अलग डिवाइड हो रहा हो 250 6,000 45,100 ना कि कोई specific तो अगर आप पुराने system लोगे तो उस case में क्या होगा किसी ने किसी particular basis पे बोल देगा कि 13,50 को बाटो जबकि आपको बताए कि 1,50 की cost है तो देखे सेट अप की 1,50 को अपॉन उसी के सेट अप वाले बाट में बाटा है तो सेट अप की cost क्या आगई 600 रुपीज पर सेट अप मशीनिंग में क्या होता है मशीन ओवर आते हैं तो आप उपर देख लिए 6,000 मशीन ओवर है 7,50 अपॉन 6,000 तो अलग अलग को उन्हीं के basis पर बाट रहा है तो इसकेस में क्या होगा वो number of activity के basis बट रहे हैं इसे हम क्या बोलते हैं देखिए आप दिमा लगाई है मैं आपको बार बार बोला overhead अपॉन activity cost driver ड्राइवर डिवाइड करोगे तो क्या निकल के आएगी रेट निकल के आएगी तो देखिए नाम के देदिया activity cost driver rate यह activity cost ड्राइव ठीक है अब देखिए इसका मतलब क्या होता है cost driver जैसे देखिए आप चलाते हो तो आप जिस दिशा में उसको करना चाहते हो तो आप क्या करते हो हैंडल मोड देते हो वहां पर बाइक एक्टिवा यह कार जो भी है वह आराम से चलने लग जाता है तो वह क्या हो गया आप बाइक के तो दिश्च करके देखिए कितना आजाता 500 रुपीज पर सेट पाज़ा था 600 की जगे तो रुपीज से क्या करती है आपकी cost कम कर दी ठीक है पर सेट अब को पताए कि पर सेट अप क्यों होगा 500 रुपीज से यहनि 100 रुपीज कोस्ट कम कर दी लेकिन किसी परटिक्लर सेट जनाने में 50 की सेट अप लग रही है तो 600 उपीस पर सेट अप है 600 इंट फिफ्टी कर दीजिए ऐसे बोल रहा है क्योंकि आपका टोटल फूट फिफ्टी है यह देखिए 6000 मशीन और दे दिये अगर यह को चैंज हो जाता है तो आपको बताई कि अगर डॉट होड़ाता था तो अभी चैप्ट घ्र सेक्ट फिफ्ट करला चारिंट उसे में इस ल्याएवेर्ड रोट वॉला जा रहा है तो नंबर ओफ मशीन तप और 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 मशीन हो मशीन वार नंबर फ्लिवर और number of inspection यह सारे क्या है cost driver समझ गए activity cost driver और जो activity हो क्या एक लाती है यह सारी setup machining assembly inspection यह भी activity है आगे आपको समझ में इस तरीके से आपको बाट दे रहा है use the activity based costing method to determine the unit cost for each product अब हर प्रॉडट के लिए आपको निकालनी है unit cost निकालनी है तो यहाँ पे इसने क्या अगर रखा है आप देख सकते हैं डायरेक्ट मेटरेल डायरेक्ट लिपर दे रखा है यह पर्टिकुलर आपको दे रखा होगा लेकिन जो इसने ने 600 रुपीज पर सेट अप 125 रुपीज पर 900 जो भी निकाले सारे पार्ट इसको मल्टिपलाई कर दिया जो भी पर्टिकुलर सेट अप की पार्ट है एक बार उपर जाके देख लीजिए जो सेट अप के दे रखे हैं देखिए यह दे रखे हैं एक एक बार आपके आज कैलकुलेटर अगर है त तो आप 600 x 125 करके देख लेना और एक बार 600 x 75 करके देख लेना तो आप देख लेना 600 x 125 करोगे तो कितना आएगा 75,000 आएगा और यह 45 आएगा बस मैं इतना ही बता रहा हूं और ज्यादा नहीं बता हूंगा क्योंकि सिंपल बार्ट है और हाँ डारेक्ट मेटिल कैसे निकल लेना और इंटू 200 कर देना उस हिसाब से किरल चाइगा भी और यह फो और यह तो यह इन लाकत है और यह इनकी है चारो की तो यह आपकी कोस्ट और यह आपकी ओरेट की कोस्ट मिला कि टोटल कॉस्ट अगई डिवाइट बई किया करते यूनिट कितना निकला 25000 तो जैसे 25,000 करेंगे तो यूनिट कोस्ट यानि कोस्ट निकलके आ जाएगी तो आपका में तो देखिए ट्रेदिशनल में क्या होता है को स को डायरेक्टली प्रोड़क्ट के थुरू अलोकेट करते हैं लेकिन एक्टिविटी में क्या होती है दो स्टेज आती है दो स्टेज का मलब यह देख लिए डायग्राम आपको समझ में आ जाएगा फिर मुझे वापस दिखाने की जुरत नहीं होगी देखिए ट्रैडिशनल कॉस्ट सीधा प्रोड़क्ट जबकि यहां पे क्या बोल रहा है जो कॉस्ट है वो किस से रिलेटेड है एक्टिविटी से रिलेटेड है ठीक है और एक्टिविटी फिर किस से रिलेटेड है प्रोड़क्ट तो आप देख लेजिए कि यह प्रोड़क्ट को इससे लिंक कर रखा है रो बनाके और activity को किस से link कर रखा है कॉस से link कर रखा है तो यह टू स्टेज आ गया और जब कि यह सिंगल स्टेज से related part हो गया तो यह क्या हो गया traditional और नीचे वाला क्या हो गया activity बेस्ट हो गया इस तरीके साब को सिंपल यह होता है लेकिन देखिए समझाने में क्या थोड़ा थोड़ा टाइम लगता है अगर आपको मैं पर्टिकुलर कोई पॉइंट नी बताऊंगा तो आप वैसे कन्फिज होंगे और पांच मिनट दस मिनट सोचके वैसे हो कररे हो अबने देखा ना रख मैटल में आपने इंस पेक्शन कर रहे हो सबसे और कर एंग्रSuर्स अप देखिए मैंने आपको बताया था कि cost driver में दो आते हैं आप चाहें मेरी पहली की वीडियो में देख लेना वहां पे मैंने लिखा हुआ है एक जगे लिखा हुआ है resource और एक जगे मैंने का लिखा हुआ activity driver जिसे जनरली में बार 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 बोल रहा हूँ activity cost driver customer to resort driver का होते है बाइ सबसे पहले आपके पास जैसे मशीन अपको खरीदनी टो मशीन अच्री होना चाहिए है क्या होना चाहिए मटियोना चाहिए थो आपको रिसोर्ट होना चाहिए तो मचे आपको Прै idee abrasive और ऑप मशीर्ष एक तरिके आपका activity पे use कर रहे हो यही तो आ गया तो यह बोल रहा है कि देखिए activity consume resources तो activity क्या करती है इन resources को consume करती है और product consume activity प्रड़क क्या consume करता है उस activity को consume करता है जिसके थुरू product की cost निकल के आती है क्योंकि पहले activity की cost निकल के आती है और activity की cost कैसे आती है पहले आपके वास resource होते हैं, उस resources को आप क्या करते हो, business में लगाते हो, machinery खरीदते हो, capital लगाते हो और उसके थुरू जनरली activities होती है और activities पर cost लगती है, उस activities की cost कहा पर जाती है, product की cost पर जाती है अब देखें आपको क्या बोल दिया, activity based costing can be used by any organization that wants a better understanding of the cost of the goods and service that it provides जो वो provide करती है, जिसमें आपका क्या आगया, manufacturing का part आगया, service का part आगया, and even non-profit organization यह बोल रहा है कि कोई भी business हो, चाहे manufacturing का हो, चाहे service का हो, या चाहे non-profit organization हो, वो पता कर सकता है ठीक है, देखें, जैसे मैंने university का part बोला तो university क्या करती है, मैंने बताया कि paper भी लेती है, admission fees भी लेती है और वो देखती कि per student की क्या cost आ रही है, student को पढ़ा रहे है, teacher पढ़ा रहे है, तो उन से related क्या part आ रहा है, तो वो हर activity की cost अलग अलग देख सकती है जब वो क्या कर रहे है, sports, tournament और्गनाईज कर रही है, तो क्या cost लग रही है, तो उस case में भी activity का part देखा जा सकता है इस तरीके से बहुत सरवाड आ गया, invigilator हो गए, जो कि एक्जाम में क्या कर रहे है, आते हैं वही एक तरीके से क्या करते हैं, गूमते रहते हैं आगे पीछे, तो generally आप देखोगे उनकी क्या cost लग रही है, तो हर particular activity की cost आप पता कर सकते हो अब terms दे रही है, जब ही हम cost object की बात करते हैं, तो इसका अमेलब क्या है, कि आप किसी particular job की cost देखना चाते हो, आप किसी particular product की cost देखना चाते हो, तो वो generally cost object का part कहलाता है आप किसी particular process की cost देखना चाते हो पर आप process costing की देखना चाते हो तो वो तो process costing में आ जाएगा यहाँ पर हम activity की बात कर रहें तो यहाँ पर देखे क्या है वो लिए product, job, customer आप generally customer को service देते हो तो उस case में आप क्या देखना चाते हो कि उस customer से related cost कितनी लग रही है कही हमारा loss तो नहीं हो रहा कि हम service दे रहे हैं और हमारी cost ज्यादा लग रही है तो हम cost पर customer देखना चाते हैं हम cost पर product देखना चाते है cost पर job देखना चाते है तो हमारा cost object क्या है it is an item for which cost measurement is required जिसके दुरू क्या होती है एक तरह से cost measurement required होती है तो जैसे हमने भी क्या देखा particular कि एक product को manufacture करने के लिए बहुत सारी activity होती है और उसके लिए क्या होता है activity से related बहुत सारे driver होते है तो यहां पर cost driver आ गया यह बोल रहा है in an ABC system the allocation basis that are used for applying cost to services और procedure are called cost driver it is a factor that causes a change in the cost of an activity देखिए मैंने क्या बताया कि यह factor है जो कि क्या कारण बनता है that causes a change in cost of an activity मैंने आपको क्या बताया cost में movement लेके आता है ऐसा driver जो कि cost में movement लेके आता है तो मेरे example में क्या था जो मैंने theoretically बताया था आपको number of purchase order हो गया cost driver इसके अलाव मैंने के बता है number of machine setup हो गया ठीक तो वह जनरली आपने देखा हो तो वह किस से रिलेटेट था purchase order से रिलेटेट था number of purchase order और machine setup से related था number of machine setup तो number of RI part तो जनरली cost driver है तो देखिए जो function दे रखाव एक्जामपल आपको दे रखें जो की अलग है मैंने जो पता है वह एक्जामपल अलग थे और यह अलग थे तो यह activity आपको दे रखिए अब इसके अंदर देखिए cost driver बोल रहा है number of research product personal hours on project आगया technical complexity of project फिर देखिए customer service Nord service us स्यायक्या पर इक्टिविटी Gea तो पर एक्टिवीटी की cost निकल के आ जाती है number of service call divide करोगे तो cost per call निकल के आ जाएगी number service divide करोगे तो cost per product service निकल के आ》 सीजायेगी और spend on servicing product तो cost per और spend निकल के आजाएगा इस तरीके से निकल के आजाएगा ऊपर ups ऑवरार होना चाहिए आभी हमने देखा था थीख है पूरी टोटल ओर两ए होने चाहिए पर्ट्रोग लर इस से रिलेटुत की सरविस करने से रिलेट 750 यहाभा सिर्प करने क्सीति थे रखा था था यह यह आपने unit costing पड़िए होगी unit costing में क्या होता है cost per unit निकल के आती है कि generally अगर हमें एक refrigerator बना रहे है तो इसकी cost क्या निकल के आ रही है तो उस case में उसका direct metal का part क्या है direct labor का part क्या है यह आप देख सकते हैं कि साल के दौरान कितना direct metal लगा कितना labor लगा जनरली यह आप देख रहे हो अब आपको बता है कि उसके अंदर आप overhead जोड़ रहे हो तो आपकी total cost आजाएगी office overhead जोड़ दोगे factory जोड़ दोगे office and administration जोड़ दोगे selling and distribution जोड़ दोगे तो आपकी क्या निकल के आ जाएगी cost of good sold निकल के आ जाएगी अगर आप cost of production देख रहे हो तो sailing and distribution से पहले वाला पाट देख लीजिए और जैसे आप output करोगे तो आपकी क्या निकल के आ जाएगी cost per unit निकल के आ जाएगी तो यहां पर यहीं बोल रहा है they are cost by the production or acquisition of a single unit of product or the delivery of single unit or service तो यह single unit की बात कर रहा है तब इसका नाम क्या unit level cost batch में क्या होता है कोई भी product निकलता है particular batch में निकलता है आप देखोगे कि जब भी आपकोई product देखते हो तो उस पर पीछे क्या लिखा होता है lot number या batch number इसका मालब क्या है एक particular batch की cost क्या होती है उस particular batch में निकला है और इस batch को नाम देता है batch number lot number जो क्यों को लिखना जरूरी होता है एक तरह कि लीगली लिखना जरूरी होता है क्योंकि आपको बता है कि medicine जो भी देखते हो आप उसके पीछे क्या लिखा होता है lot number क्या है आप कोई भी खाने पीने के product दूरत नहीं होती क्योंकि आपको पता है वह expired नहीं होगी जातर वह चीजे जो जनली एक्सपायर हो जाती है तो आप उस पर batch level लिखने का काम करते हो मोश्ट ली कौश्ट और कौश्ट बाइए ग्रूप फिंग मेड हैंडल और प्रोसेश्ट एट इस सिंगल टाइम और र और आपने वन लैक यूनिट के लॉट में उनको निकाल लिया अब वन लैक यूनिट के लॉट में निकाला और आपको पता है कि जनरली इसमें कितने लगते हैं पांच-पांच दिन का गैप लगता है तो उसकेस में जाब manufacturing और expiry date देखोगे तो उसमें भी gap आएगा क्यों इसका गुरूब बना लिया जाता है इंडिविजल ही नहीं calculate की जाती क्योंकि वह यूनिट लेवल से रिलेटर है जबकि अगर आप बैच के साब से देखोगे तो कॉस्ट पर बैच क्या रही है अब यहां पर लेवल बैच कॉस्ट आ गया तो यहां पर क्या हो गया से ज्यादा particular product produce कर रहे हो तो यहां पर बोल दिया है कॉस्ट कॉस्ट बाइवलोप्मेंट प्रोडक्शन और एक्विशन ऑफ डिफरेंट आइटम इस कॉल्ड़ लेवल और प्रोसेस लेवल कॉस्ट तो यहां पर यहीं बोल दिया कि कॉस्ट जो लग रही है किसके तूरू कि तूरू मालब टेक्टिकल जो भी चेंजगेंज़ रहे हैं उसके दूंख मेंट मेंटनेंस कर रहे हो उसके थूरू तो आपका क्या हो रहा है डेवलोप्मेंट हो रहा है प्रडक्शन के तूरू एक्कुईशन ऑफ़ डिफरेंट आइटम बढ़ खरीद रहे हो क्योंकि कि आपको क्या करना है उस प्रट को प्रडूस करने भी डिफरेंट आइटम का यूज करना है इस इंक्लूड इंजिनिरिंग चेंज ओडर एक्विमेंट मेंटिनेंस प्रड़क्ट डिवलपमेंट एंड स्क्रैप इफ रिलेटेट टू प्रड़क्ट डिजाइन यह सारा मेंटनाने के लिए मैटल जैसे आप काम में ले रहो तो मैटल की बात नहीं कर रहा लेकिन वह उसकी सर्विस की बात कर रहा है जैसे हमने बोलते कि प्लांट की सिक्योर्टी रखनी है यह बिल्डिंग को मेंटेन करना है यह आ गया पूरे के पूरे और्गनाइशन की प्लांट की सिक्योर्टी को मेंटेन करना और एडवर्टीजमेंट प्रमोटिंग दा और्गनाइशन जो की और्गनाइशन के एडवर्टीजमेंट को प्रमोट कर रहा है कंपनी के किसी पर्टिक्लर प्रट की बात नहीं कर रहा क्योंकि अगर प्रटिक्लर प्रट्ट से र बोल रहे हो लेकिन अगर आप advertisement पूरे organization है company की बात कर रहे हो तो facility से related आ जाएगा फिर आपको दे दिया organization level cost certain costs are incurred at organization level for single purpose of supporting continuing facility operation these organization level cost common to many different activities and product and services can be prorated among services and product on an arbitrary basis only यह देखिए जनरली यह ही बोल रहा है कि जो कुछ cost होगी ना वह जनरली क्या होगी बहुत सारी activity से related common होगी तो यह बोल रहा है कि जो प्रोडिक्ट और सर्विस से related आपको बाटना है ना तो arbitrary basis में अपने मन से बाट दो तो अगर मन हो जाएगा गलत हो जाएगा इससे अच्छा क्या करो यह बोल रहा है कि जो भी नेट सेल हुई है नेट प्रोड़क्ट रेविन्यू आया है उसमें से जनरली इसको लैस कर दो इन cost को क्योंकि यह common cost है और यह particular किसी हम बोल सकते हैं कि बहुत सारी एक्टिविटी से related common है किसी particular प्रोड़क्ट या सर्विस पर अगर अलोकेट करोगे या proportion में अलोकेट करोगे प्रोड़क्ट या सर्विस पर तो वो गलत हो जाएगा क्योंकि proportion में करोगे तो उसके लिए कोई बेसिस आपके पास नहीं है बोल रहा है फिर आपको एर्थ बोल दिया cost पूल अब देखिए cost पूल जनरली मैंने आपको बताया था कि cost और ग्रूप इंटु पूल एक्टिविटीज विच डराइव देम इन दिस ओल पूस्ट एस्सेटेट विट प्रकूर्मेंट इस ओर्डरिंग इंस्पेक्शन इस्टोरिंग एट्सेक्ट्रा वुड बी इंक्लूद इन दिस कॉस्ट पूल और कॉस्ट ड्राइवर इडेंटिफाई देखिनिक ऑफ अब अब देखिए ये बेसिक्स ऑफ अबीरी की आपको होता है अब आपको बता है क्यों इसके से पहली को ड्राइवर को देखना पड़ता है अगर आपके वास'S हैं तब जाके आप activities arrange कर पाऊगे अगर आपके वास resources है नहीं तो आप activity arrange नहीं कर पाऊगे यहीं बोल रहा है देखे अब देख सकते हैं कि पहली line में यहीं बोल रखा है कि ABC assign cost to product by tracing expense to activity मैंने वहीं बताया था कि activities related expense को सबसे प्रेस करेंगे तब जाके product की cost apply होगी यानि product पे cost निकल के आएगी each product is charged based on the extent to which it used and activities का मलब क्या है हर product की जो भी cost देखी जाएगी तो उसमें देखा जाएगा कि हर activity का कितना use किया गया उस particular product को बनाने के लिए the primary objective of ABC is to assign cost that reflect or mirror the physical dynamics of the business provides way of assigning the cost of indirect support resources to activities, business processes, customer products तो यह बोल रहा है कि जो भी आपके क्या cost object हैं जैसे आपने customer product job देखा उस पर particular जो भी indirect activities है जैसे हमने ordering देखा हमने inspection का बाट देखा हमने storing का बाट देखा जो की procurement से related था तो हमने particular metal का बाट देखा अगर हम मशीनरी की बात करें तो आपको क्या बताया कि machinery का setup का पार्ट आ गया assembly का पार्ट आ गया इस तरीके से बहुत सारी indirect activity है उसकी cost कितनी लगेगी particular product को produce करने में वो हमें पता चल जाता है particular customer से related क्या services related cost होगी तो number of activities की जो भी cost है वो किसके basis पे लग रही है cost object के basis पे तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि हम क्या बना रहे हम product बना रहे हम customer को service दे रहे हम business process की बात कर रहे है activity की बात कर रहे किस की बात कर रहे है इट रेकनाइज that many organizational resources are required not for physical production of unit of product but to provide a broad array of supporting activities तो यह बोल रहा है कि कई organization resources आपको चाहिए होते हैं यह नहीं कि आपको generally क्या करना है unit का production करना है पर आपको support activity के form में उन resources की जरूत होती है तो आपको of a product is a sum of cost of all activity required to manufacture and deliver the product वहीं आ गया product do not consume cost directly product direct consume नहीं करेगा cost को directly क्योंकि अगर डिरेक्टली करता है तो वह कौन से होगी traditional absorption costing हो जाएगी अगर वह activities related cost निकल के आ रही है फिर वह product पर अपलाई हो रही है तो उसे हम activity based costing बोलते हैं तो यहां पर देखे क्या बोल दिया money is spent on activity which are consumed by product or services तो money क्या है resources तो resources के लिए क्लिए होगा resource driver इसका मालब मैंने क्या बोल दिया आपके ऐस money है तो आप उस case में क्या कर रहे हो capital में investment कर रहे हो Machinery's plants furniture जो भी है उसमें आप क्या कर रहे हो investment कर रहे हो तो resource driver उस resource driver के तुरू आपको activity करने की से होगी इसका मालब machine कोगी तब ही तो आप मशीन सेट अप कर पाओगे तब ही तो आप assembly का का म कर पाओगे तब ही तो आप production स्टार्ट कर पाओगे तो तब ही तो जाके आप activity करोगे कोई आपका cost object होना चाहिए मतलब या तो आपको प्रोड़क्ट प्रोड्यूस कर रहे हो या किसी customer को service दे रहे हो या particular job से related cost देखना चाहते हो कि job की cost कितनी है तो cost object देखना चाहते हो कि कितनी cost निकलने वाली है particular product की जॉब की और जैसी वह particular activity driver का पार्ट आपको पता चल गया जैसे machinery setup मैंने बोला assembly बोला number of order बोले purchase order आपको बताए ठीक इस तरीके से बहुत सारे पार्ट आएंगे number of labor hours भी हो सकते हैं तो जो भी activity driver है वो इस particular activity से related हो वह पता होना चाहिए तो यह सारा आपको दे दिया अब आपको difference में क्या है देखे traditional में क्या होता है overheads are first related to department cost मैंने आपको बताया था वह production service होता है P1, P2, P3, S1, S2 ऐसे बताया था वैसे activity में generally क्या होता है overhead सबसे बहले क्या होता है activity से related होते है फिर उसके बाद क्या होता है जो भी number of activity होती है उनका cost pool बना दिया जाता है जैसे procurement वाला example याद रखिए आपके mind में हमेशा आपको याद रहेगा only two types of activity that is unit level and facility level activities are identified देखिए अभी मैंने इचे type of activities cover कर रखिए तो उससे आपको बता चल जाएगा लेकिन यहां पर क्या बोल दिया सारी activities आती है unit level batch level product level facility level अगर आपने अभी अभी उपर उपर terminology में cost level बढ़ product level बढ़ा facility level बढ़ा batch level बढ़ा तो आपको समझ में आ जाएगा unit batch product facility का पाट क्या है तो इसमें देखिए क्या बोल रहा है कि चारो चारो पाट लिया जाता है इसमें सिर्फ दो ही पार्ट लिया आता है तो unit level activity और facility level activities का पाट लिया आता है देखिए कैसे क्योंकि आप वात करते हो सिरुफ ट्रेडिशनल में जब किसे मैं काकर सारी इक्ट कर रहे है तो कॉस्ट पर बैस दिखना चाहते है jo'd पर यूनिट पर रहे है वो देखना चाहते हैं की कई टो कॉस्ट सेंटर डीलो काट इस चैखना परदब अवहर्च कर सतॉ प्रटिकुलर जॉब की बात करता है उससे रिलेटेट कॉस्ट निकालने की बात करता है जब कि इसमें किसकी बात करता है एक ड्राइवर की बात करता है जो कि कॉस्ट ड्राइवर कहलाता है एक रिसूर्स ड्राइवर होता है और एक कॉस्ट ड्राइवर जो भी रेट निकलती में 1000 मशीन और लगते हैं तो 1000 x 2 कर दोगे क्यों कि टू रूपीज जो आई वो आपकी recovery rate निकल के आई वो आपकी क्या निकल काई recovery rate निकल के आई जबकि activity में क्या होता है activity cost driver rates can be used to a certain cost of work and also cost of other cost objects such as customer segment distribution channel etc तो तो जो भी आपकी particular cost निकलेगी वो अलग-अलग पार्ट की निकलेगी अलग-अलग पार्ट का मलब क्या हो यहां पे तो common है और यहां पे क्या है अलग-अलग activity cost driver related rate निकल रही है मलब machine setup की अलग निकल रही है number of purchase order order की अलग निकल रही है inspection के जो और से उसकी अलग निकल रही है machinery के जो और से उसकी अलग निकल रही है तो उस case में क्या होगा सब का अलग-अलग पार्ट पता कर सकते हो कि क्या resources consume हुए उसके साब से क्या cost आई है अब यह मैंने आपको बताई दिया था तो यह आप देख सकते हो अब different types of activity आ गई activity का मतलब क्या है यह बोल रहा है activity comprise of unit of work or task generally आपको बताए कि कोई work या task जो आपके करना है purchase of matter एक activity है consisting of series of tasks like purchase requisition advertisement inviting quotation वह tender invite करना मैंने आपको बताया था identification of supplier placement of purchase order follow follow up मतलब आपके पास order कब आएगा फिर इसको inspect करना यह सारा पाट आ गया तो इस तरीके से देखिए कितने सारे पाट आ गए कि requisition मिला department से फिर आपने tender invite करा फिर आपने suppliers को identify करा कि कौन कौन मेटल हमें provide करेंगे फिर आपने order place किया order के बाद आपने follow up किया कि supplier कब हमें और प्रवाइड कर देंगे समझ गए फिर आपका आगया types of activities types of activities में क्या बोल दिया देखिए बोल रहा है activities basically fall into four different categories known as the manufacturing cost hierarchy these categories were first identified by Cooper in 1990 and help to determine the types of activity cost driver required categories are अब देखिए यह किस ने कर रहा था generally identify coupon 1990 में और यह बोल रहा है कि जब भी आपको बताए कि activity cost driver आता है बाट तूस केस में जनली activity आपकी काम में आती है अब आपने यह चार activity देखियोगी जो उपर बताया था मैंने cost related वह यह particular लेकिन क्या पता आपके आजाए इसलिए मैंने cover कर दिया क्योंकि देखिए नया topic है अभी तक इसके आपको क्या होंगे पास्चिर की कुछ नहीं दिखेंगे और दिखेंगे भी तो क्या दिखेंगे एक दो दिखेंगे मेरे साब सो तो सिर्फ जून 19 में ही इसका equation आया था क्योंकि उसी वक्त आपका स्लेवस चेंज हुआ था उससे पहले आपका स्लेवस चेंज नहीं हुआ था तो कि अब देखिए यहां पर जनली आप यह तो मैंने पहली भी पड़ाइवा यह अब देखिए यहां पर यून एक्टिविटिए वहीं दो जैसे नंबर और उनित पर अलग होता है और यूनित का बाट होता है कॉछ्वाट की बात कर रहा है तो में क्या हो गया जितनी भ एक तरीके से बोल सकते हैं कि आपने raw metal का यूज करा और इसको produce करने के बाद जो भी output निकला तो कितनी units निकली 1 lakh unit निकली 2 lakh निकली तो जनरली आप क्या कर रहे हैं तो जैसे मैंने बोलते हैं कि 5 lakh units निकल रहे हैं तो जैसे आप divide 5 lakh कर रहे हो तो unit level activity को बाट आ गया अगर आपको बताएगी 5 lakh में आप क्या कर रहे हो 1 lakh 1 lakh के batch बना रहे हो तो divide by क्या कर दो के 1 lakh तो cost per batch निकल के आ जाएगी ऐसे आ गया तो यहाँ पे बोल रहा है कि these are activities for which the consumption of resources can be identified with the number of unit produced it is performed each time a unit is produced मैंने गलती से वह cost per batch बोल दिया कि आपकी total मिला के cost कितने है 10 lakh की आई और आपके number of batches कितने निकले 5 निकले ऐसे बोल सकते हो तो तब क्या बोलोगे कि हर batch की cost कितने है 2 lakh निकल के आई तो बैच लेवल activities का part आ जाएगा अब unit level के एक्जामपल क्या देती है indirect material या consumable का यूज करना वह generally आपका क्या दे दिय पर मेरे हिसाब से और भी एक्जामपल होते हैं जो कि मैं आपको cover करवा सकता हूं यहां तो नहीं लेकिन यहां पर आपका cover हो जाएगा देखिए यह बोल रहा है जैसे quality control का part आ गया equipment के setup का part आ गया वो भी unit level में दे दिया quality control equipment setup यह generally दे दिया तो क्या बोल दिया वो unit level से related ह अब अगर आप batch level activities वाला part देखोगी तो यहां पर क्या हो दिया तो cost of some activities are driven by the number of batches of unit produced जो भी unit produced हुई है उससे related number of batches कितने हैं जैसे आपको मैंने क्या बता है 5 batches है अब हर batch में कितनी में निकले हैं जैसे मैंने आपको बोल दिया कि हर batch में 1 lakh unit निकल रही है क्योंकि total में कितनी unit थी 5 lakh units निकाल ने थी तो आपको तो cost per batch पता करनी है तो divide by क्या करोगे total batches divide करोगे तो cost per batch निकल के आ जाएगी these are activities relating to setting up of a batch और production run यह जनरली activity कि से related है कि batch को आपको set करना है यह production run को set करना है it is perform each time batch is process यह हर बार perform की जाती है अब देखिए यह कप perform की जाती है it is perform each time unit is produce और यह कप की जाती है हर time जब भी batch process होगा तो यह सारी activities प्रोडक्शन run का पार्ट यह batch को set करने का बाट वह सारा पार्ट होगा तो material को order किया product का inspection किया वह सारा पार इसमें आ गया अब और example देख लेते हैं कि अगर आप उनको दिख रहे हैं इसमें तो आप देख सकते हैं कि यहां पर example में यह बोल दिया पर्चेजिंग वही मैटर लॉर्डिंग बार्ट हो गया receiving department यह भी batch लेवल से रिलेटेड है जो कि एक तरीगे से करता है goods को receive करता है मैटर को receive करता है तो यहां पर भी देख लिए बैच लेवल में यह बोल रखा है मैटर लॉर्डरिंग मशीन सेटप कॉस्ट इंस्पेक्शन और प्रडॉक्ट तो देखिए मेरे साब से फिर क्या है कि जो मशीन सेटप कॉस्ट का पार्ट नहीं यहां पर गलत दे रखा है यह दे रखाने equipment सेटप तो किसमें आपका बैच लेवल से रिलेटेड पार्ट में आ जाएगा ठीक है अब आपको बोल रहा है प्रट लेवल एक्टिविटी इस दे कॉस्ट आप सम एक्टिविटीज आ डरिवन बाइद क्रिएशन अफ न्यू प्रडॉक्ट लाइन इस मे तो जो technical changes है या engineering changes है उनसे related जो भी expense है वो कवर कर रहे हो facility में generally क्या हो गया कि product चाहे कुछ भी produce हो रहा है ये एक तरीके से supporting के form में काम आ रही है ये बोल सकते है facility it must be carried out regardless of which products are produced these are activities necessary for sustaining the manufacturing process and cannot be directly attributed to individual product plant security production manager salary and maintenance of building ये बाट आगया ठीक अब आप देखना कि मैंने particular जो आपको ये बताया है ना तो ये तो इसलिए दे रहे हैं क्योंकि आप देखो अगर human resource की बात करता ये question था question में बोल रखाता कि अलग-अलग activity के level है उसके basis पर बताईए तो human resource facility level में आएगा क्योंकि ये particular किसी भी individual department से related नहीं है batch level से related नहीं है unit से related नहीं है तो ये facility provide से related होगा parts management की बात करोगी तो किस से related होगा मेरे साथ से जहां तक ध्यान आ रहा है product से related होगा क्योंकि देखिए क्या बहुत पार्ट्स का management करना तो वह किसमें आएगा product level से related आ जाएगा purchasing का part किस से आएगा आपका आप बैच लेवल से related metal ordering का part तो देख लीजिए यह purchasing का part बैच लेवल वैसे quality control unit level equipment setup यह आपका unit level दे रहा है ठीक और नीचे आपको जब देखोगे तो नीचे equipment setup में यहां पर दे रहा है आपको यह वाला part तो मेरे साब से वह बैच लेवल में जाएगा और वह यूनिट level में नहीं जाएगा machine setup cost का part तो कुछ गलतियों की mistake लेकिन मेरे साब से इतना बाट आपका typical नहीं इसकिन नहीं है को आपको बस क्या करना ऊपर उपर से जनरली सोचना है अब आपको जैक्टिक्टिव दे रखें वह देख लेते हैं क्या बोले रहे हैं अब देखिए objective नोर्मल से हैं सबसे प्रक्श्टिंग को इंप्रूव करना क्योंकि आपको बताए कि आप हर activity के basis पे क क्या कर रहे हो सारी कि सारी आप आइटेवाई कर रहे है और उसके आप क्या कर रहे हो एक्तिविटी कॉस्ट ड्राइवर रेट निकाल के बता रहे है जो की किसी भी resources पर क्या होगी allocate होगी अगर आपको मैं कहना स्टेजिस का पार बताऊं जो कि मैं अगली वीडियो में cover कराऊंगा क्योंकि आपके क्या 3-4 पेज बचे हैं उसमें टाइम लगेगा तो यहाँ पर देखें कि अब रिसोर्स जर्वेंट का इंक 我是 एक्तिवींट चोट्स अगया वनेंगर सॉटक लेवल में तो दो जो बहुत क्या करती है एक्तिविटी को आई पॉर्थ को में सब्सक्राइवर को number of procurement कितना है कितना है 50 आए इस तरीकी से पाट आया तो डिवाइड वाइड क्या कर दिया आपने 50 कर दिया तो पर procurement की cost क्या रही है उसे हम क्या बोलेंगे activity cost driver rate वैसे अगर आपने इंडिविजिली देखा मुझसे example के form में तो मैंने आपको यहां बताया था एक बार बता देता हूं मैंने आपको यह example कवर करवाया था यह वाला तो देखिए मैंने आप बताया था कि वन लेक फिफ्टी के है मशीनरी के setup की cost है डिवाइड बाइ 250 करोगे तो टोटल पार्ट तो वह 600 रुपीज पर setup निकल के आ जाएगा तो आप 600 करोगे तो ए प्रोड़क में कितना है 600 इंटू जो भी आपको दे रखे है नंबर ओव सेटप दे रखे है तो आपको उपर नंबर ओव सेटप दे रहे क्योंकि आपको बता है कि आपको मशीनरी से related cost दे रखिए कहां दे रखिए यह रही तो आपको मशीनरी की setup की दे रखिए 150 अलग मशीनिंग की अलग से दे रहे है तो आप यह नहीं कि 9 lakh plus 450 13 lakh 50 का कर रहे हो अगर आप यह करोगे तो वह traditional costing system का part हो जाएगा जो कि मैंने आपको बताया ठीक है अब आपको बोल रखा है कि जो यह particular part आएगा इसको multiply किसे करोगे जतना resources कंजूम किया गया उस particular activities से related अगर कोई resources कंजूम का part आ रहा है जैसे multiply करोगे तो cost निकल के आ जाएगी तो यही part आपको बोल रखा था अब उपर देख लेते हैं objective बागी जो बचे तो देखिए आपे बोल रहा है तो प्रोवाइड रिक्वाइड और सौरी एक मार उपर का बड़ो टू identify non-value एडिंग एक्टिविटीज इंड़ प्रोड़क्शन प्रोसेस विच माइड बीए सूटेबल फोकस पॉर अटेंशन और elimination वही सीदी सी बात कि अगर आपको प्रोड़क्शन प्रोसेस में पर्टिकलर उस activity को हटाना यह उस activity को लेना है फालतु में अगर कोई activity ज्यादा कोस्टिंग करनी है तो उसको लेने की जुरत ही नहीं तो activity based costing से क्या बता जलता है कि अगर हमारी कोस्ट लेकिन क्या हो गया कि हमारी कोस्ट बहुत ज्यादा बढ़ रही है देखिए कोस्ट ज्यादा होने से कुछ नहीं होता आपको जनरली यह देखना पड़ता होगा कि आपका गुट्स जो पिक रहा है वह उस पर्टिकलर कॉस्ट चे उपर प्रॉफिट जोड़के बिक रहा ह तो अगर आपकी कोस्ट ज्यादा हो गई तो आपको बहुत ज्यादा लॉस हो सकता है तो उस पर्टिकलर नॉन वैल्यू एडिंग एक्टिविटी को हब अटा रहे हो जिससे आपकी कोस्ट क्या और यह ऐलिमिनेट हो दिये तो प्रोवाइड रिक्वाइड इन्फॉमेशन फोर डिसीजन मेकिंग तो रिद्यूस दा फिर्विलस यानि नॉन एशेंशल यूज ओफ कॉमन रिसोर्स जो भी कॉमन रिसोर्स है उनका तरीके से क्या करना हम बोल सकते हैं यूज जो भी हो रिद्यूस करना कि देखे क्या होता है कि कभी कभी जैना अब कॉस्ट पर निक सब्सक्राइब हो सकते हैं या एलिमिनेशन के लिए कहने का मलब अगर उनको हटाना है तो वैसी बोल दिया कि कुछ कॉमन रिसोर्स हैं जो यूजबल ही नहीं है जैसे ऐलिमिनेशन करना है या बोल दिया नॉन वैल्यू अटिविटीज का वैसे कुछ नॉन एंशेंशल आ इनका यूज कर रहे हो ताकि वह आगे एक्टिविटीज में काम आ सके फिफ्त में क्या बोल दिया टू एनकरी मैंजर टू एफिशेंसी ओफ इंटर्नली प्रोवाइड़ सर्विसेज देखिए मैनेजमेंट जब भी होता है जैसे मैंने बताया पर्चेज ऑफिसर है वह क् इस लेना है अब supplier क्या कर रहे है Quotation दे रहे हो उसके हिसाब से वह क्या कर रहा है किसी पर्टिवर सप्लायर कुछ उनके order का पार्ट ले रहा है पर्चेज ऑर्डर के बाद क्या हुआ है आपके पास क्या आया गुट्स आया आपने उसको इंस्पेक्ट किया तो इस तरीके manager to evaluate the efficiency of internally provided services तो manager को पता चल जाएगा कि जो भी particular उसके नीचे अंडर में काम कर रहा है उसमें कितनी efficiency है कितना efficiently वो काम कर रहा है margin एक तरीके से आप पहले से maintain करके चलते हो तो आप अपनी cost को limited रखना चाहते हो cost को ज्यादा बढ़ाना नहीं चाहते तो इस case में हर activity पे आपको cost पता चल रही है तो जो फाल्तू की activity है उसको आप eliminate कर सकते हो जिससे आप जो अपनी cost चाहते थे standard वो particular आप set कर सकते हो कि इ activity based costing के थुरू इसी तरीके से जो आपको reporting करनी है उसके लिए भी आपको product की full cost पता करनी है तो इसके थुरू calculate हो जाएगी अब देखिए स्टेज का पार्ट है identify resources identify activities cost object determining resource driver तो मैंने आपको कुछ ने कुछ पार्ट बता दिये जैसे cost object क्या होता है activities क्या होती है resources क्या होते है तो जैसे जैसे आपको आगे पता चलते जाएंगे और पार्ट एक बार PDF वापी से रीट करना तो आपको और पॉइंट आपको आगे पता चलते जाएंगे और जो शुरू के point बता है वह डंग से देख लेना देखिए objective objective तो क्या है दिये वे होते हैं वैसी पढ़ने कभी क काम आते कभी नहीं काम आते हैं वैसे मेरे साब से क्या होंगे कि इतने जाद आपके काम नहीं आएंगे जो मैंने आपको यह बता है types of activities या cost driver क्या होते है स्टेजेस क्या होती है वही काम में आपके आ सकती है तो जरूर देख लेना अगली वीडियो में यह पार्ट कर लेंगे एक तो यह पार्ट है एक importance है और लिमिटेशन का पार्ट है यूजिस का पार्ट भी है और लिमिटेशन का पार्ट भी है इसको करेंगे अगली वीडि तेखने के लिए थैंक यू